एक बॉल में हम ले रहे हैं रूम टेम्परेचर वाला 75 gram soft butter, one third cup powder sugar. आप चाहे तो इसको एक विस्क की सहायता से और नहीं तो एक स्पून से ऐसे कंटिन्यूअसली फेंटते रहिए जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। छः से सात मिनट ऑलमोस्ट फेंटने के बाद आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज होके वाइट जैसा हो गया है। तो हम इसमें डाल देंगे एक कप मैदा और इसको अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद देंगे वन टीस्पून जीरा, one teaspoon baking powder, one four teaspoon baking soda. सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। फिर डाल देंगे three tablespoon normal room temperature वाला दूध और इसको हल्के हाथों गूंद लेंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स इसको ना करें, नहीं तो ये cookies अच्छा नहीं बनेगा। देखिए डो हम लोगों का तैयार है। पहले मैं दिखा रही हूँ कि हम कैसे पैन में cookies को बनाएँगे। तो इसके लिए पैन में हम पहले थोड़ा सा ऑयल लगा के एक बटर पेपर रखेंगे और फिर इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। अभी हम इसमें से छोटा सा लुई लेके हाथों में ऐसे रोल करेंगे, फिर इसको हल्का सा प्रेस करके एक राउंड शेप दे देंगे। ऐसे ही हम सभी cookies को बना लेंगे। सारी cookies को बना के हम पैन में सजा लिया है। अभी हम लास्ट में cookies के ऊपर देंगे थोड़ा सा जीरा और इसके हल्के हाथों थोड़ा सा प्रेस करके सेट कर लेंगे। गैस के ऊपर हम एक तवा रख के पैन को रख देंगे उसके ऊपर और फिर इसको कवर करके लो फ्लेम में 14 टू 15 मिनट्स के लिए हम बेक करेंगे। Oven में बनाने के लिए हम यहाँ पे एक ट्रे को ऑयल ब्रश कर लेंगे पहले, और जैसे मैंने पहले cookies को बनाए थे वैसे ही सेम प्रोसेस में cookies को बना के इसके अंदर रख देंगे। सारी cookies को हमने बना लिया है। फिर हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा जीरा डाल के हल्के हाथों इसको प्रेस करके सेट कर लेंगे। हम पहले Oven को 5 मिनट्स के लिए प्रीहीट करेंगे, उसके बाद 170 Degree centigrade में 17 टू 18 मिनट्स के लिए बेक करेंगे। ये हो गया है, बट अभी ये बहुत गर्म है तो cookies भी नरम होगा। ठंडा होने के बाद ये सख्त हो जाता है। दोनों बिस्किट के बीच में मैं थोड़ा ज़्यादा गैप रखने के लिए एक बिस्किट को मिडिल में कर दिया था। बेक होने के बाद ये थोड़ा फूलता है क्योंकि हमने बेकिंग पाउडर इसमें डाले थे। ये ठंडा हो गया है तो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये cookies अच्छे से हो गया है क्योंकि इसके नीचे का पोर्शन और एजेस हल्का गोल्डन कलर आ गया है। बहुत ज़्यादा इसको बेक ना करें, नहीं तो आपका बिस्किट जल सकते हैं। और ये है Oven का, इसका देखिए ऊपर में हल्का सा क्रैक्स आ गया है, इसका मतलब ये भी अच्छे से हो गया है। तो चलिए हम इसका प्लेटिंग कर लेते हैं।
मैं एक cookies आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से भी बहुत अच्छा हुआ है। ये वाला हमने Oven में बनाया है, इसको भी मैं तोड़ के आपको दिखा देती हूँ। साउंड से भी आपको पता चल जाता है कि ये कितना अच्छा बना है। अगर मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए सभी लोगों को बहुत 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 धन्यवाद।